जय हिंद दोस्तों, आज हम 2018 में जो DSSSB के द्वारा PGT HISTORY का पेपर कंडक्ट किया गया था उसके पार्ट टू की ओर हैं। पार्ट फर्स्ट हमने पहले बना दिया था, आपको आ, आपने देखा भी होगा उसे। उम्मीद है कि आपके लिए वो फ्रूटफुल साबित हो। चलते हैं इसी उद्देश्य से प्रेरित होते हुए सेकेंड पार्ट की ओर। पहला प्रश्न, विदेशी व्यापार उत्पादित करता है संपत्ति, संपत्ति शक्ति और शक्ति हमारे व्यापार और धर्म को बरकरार रखती है, किसने लिखा था? इसका जो सही जवाब होगा Josiah Child, option number C, जो कि सही है। अगले प्रश्न की ओर है। इंग्लैंड में सॉरी इंग्लैंड के किंग जेम्स को किसने लिखा था? मैं चाहता हूँ महाराज कि आप अपने व्यापारियों को अपने जहाज़ों में मेरे महल के लिए उपयुक्त सभी प्रकार की दुर्लभ और समृद्ध वस्तुएं लाने का आदेश दें। यह कथन किनका था? मुगल सम्राट जहांगीर का था। ऑप्शन नंबर डी जो है वह बिल्कुल सही है। अगले प्रश्न की ओर है। खालिस्तान एक प्रारंभिक यूरोपीय यात्री था जिसने वर्तमान उत्तरी बंगाल के बक्सर का क्षेत्र बक्सर क्षेत्र का दौरा किया था। इसका सही जवाब होगा रॉल्फ फिच। यह एक यूरोपीय यात्री थे जिन्होंने उत्तरी बंगाल के बक्सर क्षेत्र का दौरा किया था। ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब है। अगले प्रश्न की ओर है। ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन की स्थापना कलकत्ता में हुई थी, कब हुई थी? इसका सही जवाब होगा 1851, अठारह सौ इक्यावन ईस्वी। अगले प्रश्न की ओर है। लंदन और बॉम्बे में, आज जो मुंबई है वह पहले बॉम्बे के नाम से जाना जाता था। लंदन और बॉम्बे में ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की स्थापना कब हुई थी? 1855, डायरेक्ट आंसर है, इसको याद रखेंगे, 1855 ईस्वी में। अगले प्रश्न की ओर है। इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? 1885 ईस्वी में, 28 दिसंबर 1885। जब आप डिस्क्रिप्टिव पार्ट को देखेंगे उसमें पता चलेगा किस तरह से भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना 28 दिसंबर 1885 को मुंबई में हुई थी। अगले प्रश्न की ओर है। दादा भाई नौरोजी ने, आपके ऑप्शन है, भारत में गरीबी और गैर ब्रिटिश शासन लिखा था। दूसरा, हाउस ऑफ कॉमन्स के लिए एक बार एक बार लिबरल सदस्य थे। एक प्रबल पारसी राष्ट्रवादी थे। अन्य विकल्प में सभी है। यानी दादा भाई नौरोजी जो कि grand old man of India के नाम से जाने जाते हैं, उनके बारे में जो तीनों ऊपर के कथन है वह सत्य है। और भारत में गरीबी और गैर ब्रिटिश शासन उनके द्वारा लिखा गया है। दूसरा, हाउस ऑफ कॉमन्स में जाकर के वह चुनाव लड़ने वाले पहले व्यक्ति थे। लंदन जाके चुनाव लड़ा था और वहाँ पर उन्होंने लिबरल पार्टी के मेंबरशिप के आधार पर चुनाव लड़े थे और एक पारसी समुदाय से थे और राष्ट्रवादी भी थे। तो इस तरह से सभी कथन इनके रिगार्डिंग सही लिखा हुआ है, तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर डी होगा। अगले प्रश्न की ओर है। भारतीय राष्ट्रवाद का उद्भव, इमरजेंस ऑफ इंडियन नेशनलिज्म, किनके द्वारा लिखी गई थी? Anil Seal, option number B इसका सही जवाब होगा।
भारतीय राष्ट्रवाद अभिजात वर्ग की आकांक्षाओं के आभास का सवाल था। इस विचार के लिए डॉट डॉट जिम्मेदार हैं। एक बार फिर से समझिए, भारतीय राष्ट्रवाद अभिजात वर्ग यानी कुलीन वर्ग जो नोबल फैमिली है उनके लिए वर्ग की आकांक्षाओं के आवास का सवाल था। इस विचार के लिए जिम्मेदार कौन थे? इसके लिए जिम्मेदार कैम्ब्रिज स्कूल। याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब होगा। <clears throat> अगले प्रश्न की ओर हैं। किस गांधीवादी आंदोलन को सहज क्रांति स्पॉन्टेनियस रिवॉल्यूशन कहा गया? सहज क्रांति कहा गया। किस गांधी आंदोलन को सहज क्रांति कहा गया? तो जो भारत छोड़ो आंदोलन था, क्विट इंडिया मूवमेंट, उसको बोला गया। ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब है। अगले प्रश्न की ओर है। भारत का संविधान खाली स्थान पर पेश किया गया था। 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ भारत का संविधान, 26 जनवरी 1950 को। तभी से हम लोग रिपब्लिक डे सेलिब्रेट करते हैं। अगले प्रश्न की ओर है। इनमें से कौन सा भारतीय संविधान के बुनियादी सिद्धांतों और मूल्यों का हिस्सा नहीं था? इस तरह के प्रश्न थोड़ा सा सोचने विचारने के होते हैं। पूछा गया है इनमें से कौन सा भारतीय संविधान के बुनियादी सिद्धांतों और मूल्यों का हिस्सा नहीं था? आपके ऑप्शन है, भारत एक धर्मनिरपेक्ष और लोकतांत्रिक गणराज्य है, यह तो बिल्कुल हिस्सा है क्योंकि भारत में उस संविधान में बताया गया है कि इंडिया एक सेकुलर कंट्री है और डेमोक्रेटिक रिपब्लिक भी है। दूसरा, यह एक वयस्क फ्रेंचाइजी के आधार पर संसदीय मॉडल को अपनाएगा। जो एडल्ट फ्रेंचाइजी है, यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजी, मतलब जो लोग 18 साल या उससे अधिक के हैं उनको वोटिंग राइट्स मिलेगा। सभी नागरिक कानून के समक्ष बराबर हैं, यह भी सही है। कानून के नज़र में चाहे आप किसी भी ओहदे पर क्यों ना हो, आपके लिए कानून बराबर है। तो इस तरह से ये सभी बातें इनसे जुड़ी हुई है। लड़कियों को मुफ्त शिक्षा मिलेगी, यह कहीं ऐसा कुछ लिखा हुआ नहीं है। तो इस तरह से इस ऑप्शंस के आधार पे ऑप्शन नंबर डी जो है इसका सही जवाब होगा। अगले प्रश्न की ओर है। मेसोपोटामिया वह क्षेत्र है जहां आपके ऑप्शन है धर्म उत्पन्न हुआ था, नहीं। दुनिया की सबसे पुरानी सभ्यता विकसित हुई, बिल्कुल सही। नदी परिवहन महत्वपूर्ण था, मानव वस्तु की उत्पत्ति पहली बार हुई थी। इसका जो बी वाला पार्ट है वो बिल्कुल सही है। यह पुरानी विकसित सभ्यता थी जो मेसोस और पोटामस दो नदियों के बीच का दजला और फरात आपने नाम सुना होगा। चलिए इलेवेंथ क्लास में है। मेसोपोटामिया कहाँ पर स्थित है? दक्षिण पश्चिम एशिया में स्थित है। सीधा आंसर ऑप्शन नंबर। प्रश्न है मेसोपोटामिया एक है, खाली स्थान है। मेसोपोटामिया एक जो शब्द है यूनानी शब्द है और जिसका अर्थ दो नदियों के बीच की यानी नदियों के बीच स्थित जगह को बोलते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब होगा। अगले प्रश्न की ओर है। वर्तमान में मेसोपोटामिया का क्षेत्र खाली स्थान है। अभी वर्तमान में इराक और ईरान, इराक और लेबनान, पूर्वी सीरिया, दक्षिण पूर्वी तुर्की और इराक का अधिकांश भाग और तुर्की और ग्रीस। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, सीरिया, दक्षिण पूर्वी तुर्की, जिसको हम तुर्की के नाम से जानते हैं, इराक का अधिकांश भाग है। ऑप्शन नंबर थ्री इसका सही जवाब होगा। अगला प्रश्न, मेसोपोटामिया में दो नदियाँ कौन सी है? तो टिग्रिस और फरात, जिसको हिंदी में दजला और फरात के नाम से जानते हैं। ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न, प्रत्यक्ष रूप से ग्रीस में डॉट डॉट शामिल है। एक मुख्य भूमि और द्वीपों का द्वीप समूह। देखिए, एक मेन लैंड है और उसके बाद ग्रुप ऑफ आइलैंड्स भी। तो इस तरह से ध्यान रखें कि ऑप्शन नंबर बी जो है इसका सही जवाब होगा। अगले प्रश्न की ओर है। प्राचीन ग्रीस डॉट डॉट का जन्म स्थान है। प्राचीन ग्रीस जो है वह किसका जन्म स्थान है? तो प्राचीन ग्रीस से बहुत कुछ प्राप्त हुआ है। पश्चिमी दर्शन जिसमें सोक्रेटस, प्लेटो और अरिस्टोटल इस तरह के साहित्य मतलब दार्शनिक मिले हैं। साहित्य की अगर बात करें होमोरो, होमर और हेसियोड। गणित की बात करें तो पाइथागोरस और यूक्लिड, ये सभी जो विकल्प इनके लिए सूटेबल साबित होते हैं, चूँकि वहाँ ग्रीस से ही इनकी उत्पत्ति हुई है, तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर डी होगा। <clears throat> अगले प्रश्न की ओर है। सोफोकोल, सोफोकल्स, यूरीपाइड्स और अरिस्टोफेंस खाली स्थान थे। ये लोग कौन थे? एक्चुअली ये लोग नाटककार थे। ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब होगा। अगले प्रश्न की ओर हैं। हेरोडोटस खाली स्थान थे। वह पहले इतिहासकार थे। इनको इतिहास का पिता के रूप में भी समझा जाता है। इतिहास के पिता हेरोडोटस। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब होगा। रोम किस नदी पर स्थित है? रोम जो है वह टीबर नदी पर स्थित है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब है। पहला रोमन सम्राट था, पहला रोमन सम्राट ऑगस्टस था, ऑगस्टस। ध्यान रखिए, ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब है। रोमन साम्राज्य में खाली स्थान शामिल है। रोमन साम्राज्य में अधिकांश महाद्वीप यूरोप से, ब्रिटेन, पश्चिमी एशिया, उत्तरी अफ्रीका और भारतीय भूमध्य द्वीप है। तो रोमन साम्राज्य तीन द्वीपों में फैला हुआ था, तीन महादेशों में। ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब है। अगले प्रश्न की ओर है। निम्नलिखित में से किस स्थान पर जापान का राजत्व फैलने की महत्वाकांक्षा थी? मंचूरिया, फिलीपीन और कोरिया। ऑप्शन नंबर थ्री इसका सही जवाब है। अगले प्रश्न की ओर है। सम्राट खालिस्तान ने रोमन साम्राज्य में ईसाई धर्म की शुरुआत की थी। सम्राट कॉन्स्टेंटाइन ने रोमन साम्राज्य में ईसाई धर्म की शुरुआत की थी। एक महत्वपूर्ण परिवर्तन का दौर था यह। कॉन्स्टेंटाइन, याद रखिएगा, सम्राट कॉन्स्टेंटाइन ने रोमन साम्राज्य में ईसाई धर्म का प्रचार प्रसार शुरू करने वाले थे। इस्लाम खालिस्तान में राजनीतिक ताकत के रूप में उभरा था। इस्लाम सातवीं शताब्दी में राजनीतिक ताकत के रूप में उभर कर सामने आया था, सेवेंथ सेंचुरी। इस्लाम पहली बार खालिस्तान में उभरा था, अरब में उभरा था। इस्लाम पहली बार अरब में उभरा था, यानी इस्लाम की शुरुआत अरब से हुई थी। मध्ययुगीन मध्ययुगीन यूरोप में, मध्ययुगीन यूरोप में मुसलमानों की एक भारी संख्या कहाँ रहा करती थी? आपके ऑप्शन है, ये जानना चाह रहा है कि उस समय मध्यकाल, मध्य युग में यूरोप में जो मुसलमान थे उसकी संख्या किस क्षेत्र में अधिकतम थी? तो वह स्पेन में थी। स्पेन के बारे में पता है, वे लोग नाविक भी थे। अगला प्रश्न, क्रूसेड थे, क्रूसेड खाली स्थान थे। क्रूसेड क्या है? एक्चुअली यह क्रूसेड जो था ईसाइयों द्वारा किए गए पवित्र युद्धों की एक श्रृंखला थी, यानी चेन ऑफ वार, उसको क्रूसेड्स के नाम से जाने गए। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब है। अगले प्रश्न की ओर है, क्रूसेड्स के लिए किसे बुलाया, किसने बुलावा दिया? तो पोप ने। पोप, पोप जो धर्मगुरु हुआ करते थे। ऑप्शन नंबर सेकेंड यानी बी। अगले प्रश्न की ओर, क्रूसेड खालिस्तान में थे, संख्या में कम, संख्या में कुछ, संख्या में कई, लेकिन इतिहासकार वास्तविक संख्या से असहमत है। इसका जो सी वाला पार्ट है वह, चूँकि इसके बारे में पूरी ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन नहीं हो पाती कि एग्जैक्ट नंबर कितना था, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर सी जो है, ऑप्शंस के अकॉर्डिंग सी ऑप्शन जो है वह राइट प्रतीत होता है। चौथा क्रूसेड खाली स्थान में हुआ था, 1204 ईस्वी में हुआ था, 1204। अगले प्रश्न की ओर, क्रूसेड डॉट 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 थे आखिरकार अनिर्णायक, क्योंकि मुसलमानों को पूरी तरह से निष्कासित नहीं किया गया था। ऑप्शन नंबर ए ही इसका सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है, चार्ल मैग्ने के समय खलीफा कौन था? चार्ल मैग्ने के समय खलीफा हारून उल अल रशीद थे, हारून उल अल रशीद थे, याद रखिएगा। अगले प्रश्न क्यों है, पश्चिम में इस्लामी सभ्यता और सामंती संस्कृति के बीच मुख्य अंतर क्या था? इस्लामी सभ्यता और सामंती संस्कृति में मुख्य अंतर क्या था? पहला मुख्य रूप से शहरी था, जबकि बाद वाला मुख्य रूप से ग्रामीण था। इस्लाम ने गतिशीलता दिखाई, जबकि सामंती यूरोप अधिकतर स्थिर था। ये दोनों अंतर थे। ऑप्शन ये इसका जो डी है वह सही जवाब होगा। खलीफा ने चार्ल्स मैग्ने को <clears throat> खाली स्थान उपहार दिया था। एक अर्ध यांत्रिक घड़ी, यानी एक घड़ी जो सेमी मैकेनिकल हो, वह इस तरह की घड़ी दिया था। ऑप्शन नंबर बी वाला इसका सही जवाब है। पश्चिमी यूरोप में इस्लाम एक प्रगतिशील बल क्यों था? इसने सामंती व्यवस्था का एक विकल्प दिखाया, क्योंकि इसने सामंती व्यवस्था का एक विकल्प दिखाया। सामंती व्यवस्था का मतलब फ्यूडल सिस्टम से है, जमींदारी व्यवस्था से है। आपके <clears throat> पास काफ़ी लैंड होंगे, जो फ्यूडल सिस्टम है उसी फ्यूडलिज्म, उसी को हिंदी में हम सामंती व्यवस्था के नाम से जानते हैं। अगले प्रश्न की ओर है, इस्लामी विद्वानों ने खालिस्तान किया, क्या किया? तो उन्होंने पुनर्जागरण को समृद्ध किया था और साथ में जो अरस्तु का परिचय करवाया था, यानी ये जो ऑप्शन नंबर डी वाला जो दिख रहा है आपको, अरस्तु का परिचय करवाया, शास्त्रीय यूनानी ग्रंथों पर टिप्पणियाँ लिखी और पुनर्जागरण को समृद्ध किया। ये सभी चीज़ें इस्लामी विद्वानों द्वारा की गई थी। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब होगा। अगले प्रश्न की ओर है, इस्लाम ने पूर्व और पश्चिम को जोड़ा और खालिस्तान में हुई, क्या हुआ? यूरोप का चीन और भारत में पेपर, मध्ययुगीन हथियार, प्रौद्योगिकी और अंक से परिचय कराया गया, मध्ययुगीन मानचित्रकारी को सुधारा गया, ये सभी चीज़ें यहाँ पर हो पाई थी। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब है। इस्लाम का बहुत योगदान जो था वह इस तरह से हम उसको याद रखेंगे। अगले प्रश्न की ओर है, प्रारंभिक इस्लाम खालिस्तान के खिलाफ थे। प्रारंभिक इस्लाम थे जो इंटरेस्ट लेने वाले लोग यानी सूदखोरी, उसके खिलाफ थे। ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब है। ग्यारहवीं शताब्दी में मुस्लिमों ने, ग्यारहवीं शताब्दी में मुस्लिमों ने, अब ऑप्शन से देखिएगा तो पता चलेगा क्या इसका सही आंसर है, पहला ही ऑप्शन है। पूर्वी भूमध्य सागरीय क्षेत्र पर नियंत्रण किया और महत्वपूर्ण व्यापार मार्गों तक पहुंचाने से, पहुँचने से पश्चिमी रोम और बाइजेंटाइन चाहे बाइजेंटियम व्यापारियों को रोका था। जो बाइजेंटाइन जो ट्रेडर थे उनको आने से रोक दिया था। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब होगा। अगले प्रश्न की ओर है, कौन से विद्वान ने 1000 ईस्वी से 1500 ईस्वी तक आंतरिक एशियाई खानाबदोश को विश्व इतिहास के केंद्र में रखा था? इसका सही जवाब होगा William McNeill, option number A. अगले प्रश्न की ओर है, पशुपालन निर्भर अर्थव्यवस्था खालिस्तान में महत्वपूर्ण थी। खानाबदोशों और किसानों के बीच विनिमय, विनिमय का मतलब ट्रांजैक्शन, लेन देन और राजनीतिक बातचीत के लिए कुछ प्रतिरूप निर्धारित करने में ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब होगा। अगले प्रश्न की ओर है, सामंतवाद ने खुद को खालिस्तान में समेकित किया था। सामंतवाद ने खुद को कैरोलिंगियन साम्राज्य, कैरोलिंगियन साम्राज्य में समेकित किया था। ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब है। रोलैंड का गीत, ध्यान दीजिए, सॉन्ग ऑफ रोनाल्ड खाली स्थान है, वह है चार्ल मैग्ने के समय एक महाकाव्य कविता और 778 में रोनसेवॉक्स पास की लड़ाई पर आधारित एक महाकाव्य और कविता दोनों वहाँ के गीत के रूप में जाने जाते हैं। Song of Ronald, option number D इसका सही जवाब है। अगले प्रश्न की ओर है, मध्य युग की वाणिज्यिक क्रांति का सिद्धांत किनके द्वारा प्रस्तावित किया गया था? Robert S Lopez, option number B. अगले प्रश्न की ओर है, वाणिज्यिक क्रांति काफ़ी हद तक इटली में हुई थी। वाणिज्यिक क्रांति जो है वह काफ़ी हद तक कहाँ हुई थी? इटली में हुई थी। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब होगा। अगला प्रश्न, द कैंटरबरी टेल्स किसने लिखी थी? Geoffrey Chaucer. Geoffrey Chaucer, option number B इसका सही जवाब होगा। अगला प्रश्न, रोमन डी लाजो ला रोज, रोमन डी ला रोज क्या है? यह एक्चुअली 1230 से 1275 ईस्वी के बीच लिखी गई थी और गुइलाम डी लॉरिस और जीन डी मेन द्वारा लिखी गई। यह दोनों याद रखिएगा, इन दोनों की यह रचना है रोमन डी ला रोज, ऐतिहासिक ग्रंथ हैं। अगले प्रश्न की ओर है। खालिस्तान ने सामंतीवाद का आधार रखा था। Charles Charles Magne, option number B इसका सही जवाब होगा। उन्होंने सामंतीवाद का स्थान रखा। कैरोलिंगियन पुनर्जागरण के बारे में क्या सच नहीं है? इसका सही जवाब होगा, इसने अरिस्टोटलियन ग्रंथों को पुनर्प्राप्त कर लिया था। ऑप्शन नंबर सेकेंड इसका सही जवाब है, चूँकि उन्होंने यह सच नहीं है इसे। एक्चुअली इसने लैटिन लिपि में सुधार किया था, बिल्कुल सही बात है। इसने दलदल और कीच कादा को साफ किया और खेती योग्य भूमि की मात्रा में वृद्धि की, यह भी सही था। इसने मध्ययुगीन कला की शुरुआत देखी, यह भी सही था। लेकिन यह गलत है, इसने अरिस्टोटलीय ग्रंथों को पुनर्प्राप्त कर लिया था, ये गलत है, ये पूछा गया था। अगले प्रश्न की ओर है, सामंतवाद खाली स्थान में एक शिखर तक पहुंच गया था, यानी वह टाइम पीरियड कौन सा था जब सामंतवाद एक अपनी ऊंचाई पर को प्राप्त कर चुका था? तो बारहवीं और तेरहवीं शताब्दी का जो वक्त था उस समय अपने शिखर पर पहुंच गया था। ऑप्शन नंबर बी। अगले प्रश्न की ओर है, खाली स्थान लेखक थे जिन्होंने सामंती युग के दौरान कृषि उत्पादकता पर लिखा था। तो ऑप्शन है जॉर्जेस दुबे और Leigh Hunt. Option number B इसका सही जवाब होगा। तथा कथित ब्लैक डेथ खाली स्थान में हुई थी तेरह सौ सैंतालीस से तेरह सौ पचास ईस्वी। ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब होगा। अगले प्रश्न की ओर है, बारहवीं शताब्दी पुनर्जागरण में क्या हुआ था? अरस्तु की आरंभ प्रारंभिक पुनः प्राप्ति, कस्बों का उदय और सामंती यूरोप में शहरी अर्थव्यवस्था की वापसी और विश्वविद्यालयों का उदय, दोनों। ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब होगा। अगले प्रश्न की ओर है, बारहवीं शताब्दी यूरोपीय पुनर्जागरण के दो बुद्धिजीवी थे, वो कौन थे? थॉमस एक्विनास और William of Ockham. Option number B इसका सही जवाब होगा। अगला प्रश्न, निकोलो मैकियावेली ने द प्रिंस खाली स्थान के लिए लिखी थी, यानी मेडिसी के लिए लिखी थी द प्रिंस. याद रखिएगा ऑप्शन बी इसका सही जवाब है, मेडिसी के लिए उन्होंने द प्रिंस नामक रचना की थी। अगले प्रश्न की ओर है, पंद्रहवीं शताब्दी यूरोपीय पुनर्जागरण के संबंध में इनमें से क्या सच नहीं है? यह पुनर्जागरण विरोधी श्रेणीवाद द्वारा चिन्हित किया गया था। ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब होगा। अगले प्रश्न की ओर है, इतालवी पुनर्जागरण के लिए इनमें से क्या सच नहीं है?
इसका सही जवाब होगा यह मध्ययुगीन भित्ति चित्रों का आनंद लिया। यह ऑप्शन नंबर डी जो है यह बिल्कुल सही है। पूछा है कि क्या सच नहीं, तो सच नहीं यही है ऑप्शन नंबर डी, बाकी सारी चीज़ें सच है। यह शास्त्रीय कला को पसंद की पसंद के द्वारा चिन्हित किया गया था, यह तो बिल्कुल सत्य थी। यूनानी क्लासिकल को वापस पाने के लिए इसने इसे एक उग्र प्यास से चिन्हित किया गया था, यह भी सही है। यह अरिस्टोटेलियन ग्रंथ को पुनर्प्राप्त करना चाहता था, यह भी सही है, लेकिन जो गलत पूछा गया था इसलिए ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब होगा। पेट्रॉक ने खाली स्थान को पत्र लिखा, लॉरा। एक्चुअली जितने भी ये दार्शनिक थे, ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब है। अगले प्रश्न, दांते की रचना क्या है? Divine comedy. ये जितने भी प्रश्न आप देख रहे हैं सब इलेवेंथ क्लास के हिस्ट्री से हैं। तो इलेवेंथ क्लास की हिस्ट्री थोड़ा सा ये महत्वपूर्ण साबित हो रहा है, इसे आपसे रिकमेंड भी करेंगे कि आप इलेवेंथ क्लास की एन सी ई आर टी आप एक बार गो थ्रू कर दें। दांते ने लिखा था डिवाइन कॉमेडी। डिवाइन कॉमेडी की रचना दांते के द्वारा। दांते की प्रेरक शक्ति खाली स्थान थी। दांते किसके द्वारा प्रेरित हुए थे? तो Beatrice, Beatrice option number A इसका सही जवाब है। अगले प्रश्न की ओर है, किसे ईसाई मानवता मानववादी कहा जाता है? इरास्मस को ईसाई मानववादी कहा जाता है, ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न, दूसरा दासत्व खाली स्थान में हुआ था। इसका सही जवाब हुआ पोलैंड, पोलैंड। अगला प्रश्न, शुरुआत शुरुआती आधुनिक यूरोप में इतिहास के इंजन के रूप में शहरों का सिद्धांत किनके द्वारा प्रस्तावित किया गया? इसका सही जवाब होगा Fernand Braudel, Fernand Braudel option number A इसका सही जवाब है। शहरी क्रांति बड़े पैमाने पर कहाँ हुई थी? भूमध्य यूरोप में हुई थी शहरी क्रांति। शहर में एक क्रांति लहर आया था। रोसी क्रूशियन प्रबोधन खाली स्थान में हुआ था, वह मध्य यूरोप में हुआ था। अगला प्रश्न, खाली स्थान एक लेखक है जिसने यूरोपीय पुनर्जागरण पर बड़े पैमाने पर लिखा है, पीटर वर्क। पीटर वर्क एक ऐसे लेखक हैं जिन्होंने यूरोपीय पुनर्जागरण, यूरोपीय रीइंकार्नेशन एक्चुअली जो <clears throat> इस पर उन्होंने बहुत विस्तार से चर्चा की है। अगला प्रश्न, टाइको ब्राहे और कॉपरनिकस किनके अग्रदूत थे? गैलीलियो के अग्रदूत थे टाइको ब्राहे और कॉपरनिकस, ऑप्शन नंबर ए। अगले प्रश्न की ओर है, फ्रांसिस बेकन ने किसके अंत का प्रतिनिधित्व किया था? शिल्प परंपरा, ऑप्शन नंबर सी। अगले प्रश्न की ओर है, खाली स्थान ने आर्ट ऑफ द कोर्टियर लिखी, वाल्डेसरे कैस्टिग्लियोनो ग्लियो ग्लिओनी, Baldassare Castiglione, option number A इसका सही जवाब है। अगले प्रश्न की ओर है, जॉन शेल्डन ने किसकी वकालत की थी? समुद्री बंद की वकालत की थी, ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब। अगले प्रश्न की ओर है, ह्यूगो ग्रोटियस ने ह्यूगो ग्रोटियस ने <clears throat> क्या किया था, तो उसके बारे में थोड़ा सा एक बार समझिए। आपके पहले ऑप्शन जो है, वेस्टफेलियन राजनीतिक मॉडल को सबसे पहले देखने वाले थे, आधुनिक राज्य प्रणाली के सिद्धांत को स्थापित करने वाले थे, समुद्र की स्वतंत्रता की वकालत की थी। ये इसका मतलब सभी जो काम है यह ह्यूगो ग्रोटियस के द्वारा संपादित हुई, तो इसलिए इनका ऑप्शन नंबर डी जो है वह सही प्रतीत होता है। अगले प्रश्न की ओर है, <clears throat> यूरोपीय राज्यों द्वारा संरक्षणात्मक संरक्षणवाद संरक्षणवाद का अभ्यास क्यों किया जाता था? आपके ऑप्शन है घरेलू विनिर्माण उद्योग की रचना की रक्षा और प्रचार करने के लिए, यह बिल्कुल सही है। ऑप्शन ए ही इसका सही जवाब है। अगले प्रश्न की ओर है, राष्ट्रीय व्यापारियों की धारणा को बढ़ावा किसने दिया था? व्यापारिक सिद्धांत ने दिया था। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब होगा। बुलियनवाद था, बुलियनवाद एक प्रारंभिक व्यापारिकता का हिस्सा था। ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब है। व्यापारिकता ने क्या पदोन्नत किया? आर्थिक राष्ट्रवाद और एक राष्ट्र की अर्थव्यवस्था का सरकारी विनियमन, दोनों। ऑप्शन नंबर <clears throat> डी इसका सही जवाब होगा। अगले प्रश्न की ओर है, व्यापारिकता खाली स्थान के पक्ष में एक सिद्धांत था। यह ध्यान रखिए, व्यापारिकता जो है एक संरक्षणवाद, युद्ध के समान स्थिति, राष्ट्रों के बीच धन के लिए संघर्ष और अन्य विकल्प। इसका मतलब सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, अन्य विकल्प। अगले प्रश्न की ओर है, अहस्तक्षेप नीति अर्थशास्त्र की वकालत किसने की थी? इसका सही जवाब होगा Adam Smith, option number B. 1830 की जुलाई क्रांति कहाँ हुई थी? तो फ्रांस में हुई थी। अगले प्रश्न की ओर है, इंग्लैंड में औद्योगिक क्रांति के पहले क्या हुआ था? इंग्लैंड में औद्योगिक क्रांति के पहले एक वाणिज्यिक क्रांति हुआ था। <clears throat> अगले प्रश्न की ओर है, औद्योगिक क्रांति के साथ क्या हुआ था? एक परिवहन क्रांति भी हुई थी। अगले प्रश्न की ओर है, सत्रहवीं शताब्दी में सबसे बड़ी शाही शक्ति थी डच। सेवनटीन सेंचुरी में जो शाही शक्ति थी वह डचों के पास, जो आज हॉलैंड के नाम से जानी जाती है। अगले प्रश्न की ओर है, सत्रहवीं शताब्दी में खाली स्थान विश्व अर्थव्यवस्था का केंद्र था। एम्स्टर्डम, एम्स्टर्डम जो था विश्व अर्थव्यवस्था का केंद्र था, ऑप्शन नंबर डी। <clears throat> अगले प्रश्न की ओर है, अठारहवीं शताब्दी में लंदन में रॉयल एक्सचेंज का समेकन देखने देखा गया था। अगले प्रश्न की ओर है, इंग्लैंड। <clears throat> अगले प्रश्न की ओर है, अठारहवीं शताब्दी में सबसे मजबूत शाही शक्ति कौन सी थी? इंग्लैंड ही सबसे मजबूत शाही शक्ति थी। ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब होगा। अगले प्रश्न की ओर है, फ्रांसीसी क्रांति कब हुई थी? चौदह जुलाई 1789 को, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब होगा, सत्रह सौ नवासी ईस्वी को हुआ था। अगले प्रश्न की ओर है, रूसी दासत्व को किसने समाप्त किया था? जार अलेक्जेंडर द्वितीय। जार अलेक्जेंडर द्वितीय के द्वारा रूसी दासत्व को समाप्त कर दिया गया था। अगले प्रश्न की ओर है, एशिया और अफ्रीका, एक्चुअली उन्नीसवीं शताब्दी में क्या देखा गया? उन्नीसवीं शताब्दी में क्या देखा गया? एशिया और अफ्रीका में उपनिवेशवाद और यूरोप में लोकतंत्र और उदारवाद की वृद्धि। ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब होगा। अगले प्रश्न की ओर है, जेम्स मिल था, एक स्कॉटिश इतिहासकार था। ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब है। अफ्रीका के उपनिवेशीकरण की प्रमुख यूरोपीय सक्रियता थी इंग्लैंड, फ्रांस, इटली और जर्मनी। ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब होगा। अगले प्रश्न की ओर है, औद्योगिक क्रांति के साथ हुई थी। औद्योगिक क्रांति भाप की शक्ति के साथ शुरू हुई थी। स्टीम इंजन वाला जो सिस्टम था, पावर ऑफ स्टीम। अब ओपियम युद्ध, अफीम युद्ध से पहले चीन क्या थी? चीन एक बंद अर्थव्यवस्था थी और इसकी धारणा दुनिया का केंद्र थी। ये दोनों आप याद रखें, इसे जुड़ा हुआ। ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब होगा। चीन जापान को खाली स्थान में समाप्त किया गया था अठारह सौ पंचानवे ईस्वी में। अगले प्रश्न की ओर है, राष्ट्रवादी चीन ने क्या देखा? केवल चीन में केंद्रीय शासन का विखंडन और सरदारों का उदय। ऑप्शन नंबर डी इसका जो सही जवाब होगा। राष्ट्रवादी लोग के नज़र में ये बातें प्रतीत हुई थी स्पष्ट रूप से कि केंद्रीय शासन का विखंडन हो रहा है और सरदारों का उदय हो रहा है। अगले प्रश्न की ओर है, एक बार सत्ता में आने के बाद माओ ने कौन से दो महत्वपूर्ण आंदोलन किए थे? तो महान छलांग और सांस्कृतिक क्रांति। अगले प्रश्न की ओर है, जापान के निकटतम पड़ोसी कौन है? रूस, चीन, कोरिया और फिलीपींस। ऑप्शन ए ही इसका सही जवाब होगा। जापान के निकटतम पड़ोसी तो और आगे आगे भी होते हैं, लेकिन जो निकटतम पड़ोसी पूछा गया तो रूस भी है, चीन भी है, Korea, Philippines. Option number A इसका सही जवाब होगा। अगले प्रश्न के ओर हैं, टोकुगावा काल किससे पहले आया था? यह मेजी बहाली से पहले आया था। तो ये थे प्रश्न। अगले प्रश्न की ओर है, सही विकल्प का चयन कर पूरा वाक्य करें।